Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study practice set number ये 55 है, यूपीपीएससी पीसीएस के लिए वर्ष 2023 के लिए सीरीज चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर, ठीक है, Current Affairs और स्टैटिक जीके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। UP-PCS की प्रारंभिक परीक्षा में जो है जीएस पेपर वन में 150 प्रश्न आते हैं और जीएस पेपर टू जिस जो सी सेट के नाम से होता है उसमें 100 प्रश्न आते हैं, ठीक है। मेरिट बनेगी इससे 150 प्रश्नों में से, और ये जो 100 नंबर का सी सेट है क्वालिफाइंग नेचर है। क्वालिफाइंग मतलब 100 प्रश्नों में से 33 प्रश्न जो है वो सही करने हैं, ठीक है। इसमें आती है हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग के प्रश्न आते हैं, ठीक है, मैथ के प्रश्न आते हैं और कम्युनिकेशन वाले प्रश्न आते हैं। इसमें 150 के 150 जीएस के प्रश्न होते हैं, History, Geography, Polity, Economics, Current Affairs, Environment, Ecology, ठीक है, उत्तर प्रदेश की संस्कृति, ये सब आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और पहला कथन है उसका, भारत का पहला रामसर स्थल सुंदरवन वेटलैंड है और भारत में वर्तमान में कुल चौंसठ रामसर स्थल हैं और हैदरपुर वेटलैंड को भारत के सैंतालीसवें रामसर स्थल के रूप में घोषित किया गया है। हैदरपुर इसमें तीसरे स्टेटमेंट में इसलिए क्योंकि उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश का ही एग्जाम है। तो हैदरपुर वेटलैंड जो है उत्तर प्रदेश का है, वो भारत के सैंतालीसवें रामसर स्थल के रूप में घोषित किया गया था इसको, ठीक है। तो करेक्ट है यहाँ तीसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला गलत है क्योंकि भारत का पहला रामसर स्थल चिल्का झील है उड़ीसा की, ना कि पश्चिम बंगाल का सुंदरबन वेटलैंड। तो जहाँ जहाँ एक है उसको हटा दीजिए, ठीक है। इसका आंसर मिल गया ऑप्शन नंबर सी, यानी तीसरा वाला करेक्ट है तो दूसरा वाला भी गलत होगा क्योंकि वर्तमान में भारत में कुल पिछहत्तर रामसर स्थल हो गए हैं, ठीक है। मॉर्निंग में जो टेस्ट डाला था आरओ के लिए उसमें 64 को सही बताया गया है, ठीक है। वो प्रश्न भी अपनी जगह सही है क्योंकि जहाँ तक वो अपडेटेड है तो वो चौंसठ सही है, ठीक है। कुछ दिन पहले तो 49 ही थे तो 49 करेक्ट थे, ठीक है। उसके बाद पाँच और आ गए, ठीक है, तो चौंसठ चौवन करेक्ट थे, ठीक है। 49 कुछ समय करेक्ट थे, पाँच आ गए तो चौवन करेक्ट थे, फिर दस आ गए तो चौंसठ करेक्ट थे, अब ग्यारह आ गए तो पिछहत्तर करेक्ट होंगे, ठीक है। तो गलत है यहाँ दूसरा तीसरा स्टेटमेंट, केवल पहला वाला ही सही है। हाँ सॉरी, पहला वाला गलत है, दूसरा वाला गलत है, तीसरा वाला करेक्ट है केवल, तो सी है इसका आंसर। तो भारत का पहला रामसर स्थल जो है वो चिल्का झील है उड़ीसा की, ठीक है। और भारत में वर्तमान में पिछहत्तर रामसर स्थल हैं और हाल ही में ग्यारह रामसर स्थलों को, आर्द्र भूमियों को जो है रामसर स्थल की सूची में शामिल किया गया है, जिससे इनकी संख्या चौंसठ से बढ़कर कितनी हो गई है, पिछहत्तर हो गई है। तो उनचास से हुई चौवन, चौवन से हुई चौंसठ, चौंसठ से हो गई है पिछहत्तर। और दिसंबर 2021 में उत्तर प्रदेश में स्थित हैदरपुर वेटलैंड को भारत के सैंतालीसवें रामसर स्थल के रूप में घोषित किया गया था।
याद रखिएगा इसको। देखिए, पृथ्वी पर ऐसे आर्द्रभूमि के क्षेत्र जो जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उन महत्वपूर्ण स्थलों को रामसर संधि के तहत रामसर स्थल के रूप में सूचित किया जाता है ताकि उनका संरक्षण किया जा सके, जिन्हें रामसर स्थल कहा जाता है। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। अष्टमुडी वेटलैंड केरल में, वेम्बनाड कोल वेटलैंड कर्नाटक और सस्थम कोट्टा तमिलनाडु। और है क्या? उपरोक्त में से कौन सा से सही सुमेलित है बताइए। देखिए, ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप यूपीपीसीएस की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो जो चल रही है हमारी Telegram पर, और इन सभी डेली टेस्ट का Pdf प्राप्त कर सकते हो इसी नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके। देखिए, अष्टमुडी वेटलैंड जो है केरल में सही है, रामसर साइट है ये, और वेम्बनाड कोल वेटलैंड ये भी केरल में है, और सस्थम कोट्टा ये भी केरल में है, कर्नाटक तमिलनाडु में नहीं है। तो यहाँ दूसरा तीसरा जो है सुमेलित नहीं है, केवल पहला ही वाला सुमेलित है। तो जहाँ जहाँ दो है उसको हटा दीजिए, दो और तीन है उसको हटा दीजिए, केवल एक इसका आंसर हो जाएगा। तो अष्टमुडी वेटलैंड हो गया, वेम्बनाड कोल वेटलैंड हो गया, सस्थम कोट्टा, ये केरल में है तीनों के तीनों, और रामसर साइट है। तीसरा प्रश्न है, ये रामसर स्थल है या रामसर साइट, ये है राज्य जहाँ वो है, कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? पाला आर्द्रभूमि मिजोरम में, नंदा झील महाराष्ट्र में, और रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक, और करीकिली पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु। ये देखिए उनचास के बाद जो है पांच नए जोड़े गए तो चौवन हो गए थे, ठीक है, और ये वही पांच हैं, उन पांच में से चार हैं। पाला आर्द्रभूमि मिजोरम सही है, नंदा झील महाराष्ट्र नहीं है, केरल गोवा में है ये, और रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक में, और करीकिली पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु। तो नंदा झील झील जो है वो गोवा में है, रामसर स्थल है वर्तमान में, महाराष्ट्र में नहीं है ये। चौथा प्रश्न है, भारत में आर्द्र भूमियाँ फैली हैं ठंडे और शुष्क इलाकों में, मध्य भारत के कटिबंधीय मानसूनी इलाकों में, दक्षिण के नमी वाले इलाकों में या उपरोक्त सभी में। बताइए क्या सही है इसका, ए बी सी या डी। देखिए, भारत में आर्द्रभूमि यानी वेटलैंड फैले हैं ठंडे और शुष्क इलाकों में, मध्य भारत के कटिबंधीय मानसूनी इलाकों में भी और दक्षिण के नमी वाले इलाकों में भी। तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा डी। तो बात करें आर्द्रभूमियों की कि आर्द्रभूमियाँ है क्या। नमी या दलदली भूमि वाले क्षेत्रों को आर्द्रभूमि या वेटलैंड कहा जाता है। दरअसल वेटलैंड वैसे क्षेत्र हैं जहाँ भरपूर नमी पाई जाती है।
देखिए, आर्द्र भूमि जल को प्रदूषण से मुक्त बनाती है। आर्द्र भूमि वह क्षेत्र है जो वर्ष भर आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से जल से भरा रहता है। भारत में आर्द्र भूमि ठंडे और शुष्क इलाकों से लेकर मध्य भारत के कटिबंधीय मानसूनी इलाकों और दक्षिण के नमी वाले क्षेत्रों तक फैली हुई है। तो डी वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही नहीं है, यानी असत्य है? राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत, राज्य के प्रथम उप मुख्यमंत्री लाल बहादुर शास्त्री, राज्य एवं देश की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू और राज्य एवं देश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। देखिए, राज्य के प्रथम उप मुख्यमंत्री लाल बहादुर शास्त्री नहीं है, ठीक है। बाकी पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा, चौथा करेक्ट है, तीसरा वाला गलत है। राज्य के प्रथम उप मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी नारायण सिंह। नंबर सिक्स पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे पश्चिमी जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? ये सब पता होना चाहिए आपको, कौन सा पूर्वी है, ठीक है, कौन सा पश्चिमी है, कौन सा सबसे उत्तर है, कौन सा सबसे दक्षिण है। तो सबसे पूर्वी जिला है बलिया, तो पूछा गया प्रश्न में सबसे पश्चिमी जिला, सबसे पश्चिमी जिला है शामली, तो ये है इसका आंसर। तो प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया है, सबसे पश्चिमी जिला है शामली, सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर, सबसे दक्षिणी जिला है सोनभद्र। नंबर सेवन पर आ जाइए। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का हापुड़ जिला सबसे छोटा है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। लेकिन प्रश्न कुछ और है, प्रश्न थोड़ा डीप है, इसका क्षेत्रफल कितना है तो ये कम से कम पता होना चाहिए। सबसे छोटा जिला है यूपी का, तो उसका एरिया तो पता हो कम से कम कितना है, 660 वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो प्रदेश का सबसे छोटा जिला हापुड़ है, 660 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। और सबसे बड़ा पूछ ले तो लखीमपुर खीरी। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? तो शारदा नहर है ये, ये है इसका आंसर। तो शारदा नहर जो है उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। 9 नवंबर सन 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 पहाड़ी क्षेत्रों को अलग करके एक अलग राज्य उत्तरांचल, ठीक है, जिसका नाम उत्तराखंड हुआ था 2007 में, वो बनाया गया। इसी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से उत्तर प्रदेश के ऐसे जिले हैं जो उत्तराखंड के साथ अपनी सीमा स्पर्श करते हैं? सोनभद्र, रामपुर, बरेली, मुरादाबाद, इनमें से बताइए। कूट वाला प्रश्न है ये।
देखिए, उत्तर प्रदेश के सात ज़िले ऐसे हैं जो उत्तराखंड के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। मुरादाबाद है, बरेली है, रामपुर है, बिजनौर है, ठीक है, सोनभद्र नहीं है। तो जहाँ जहाँ एक है उसको हटा दीजिए, एक ही कटेगा, दो तीन चार इसका आंसर हो जाएगा। तो उत्तर प्रदेश के सात ज़िले ऐसे हैं जो पहाड़ी राज्य उत्तराखंड के साथ सीमा स्पर्श करते हैं और यह हैं सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? उत्तर प्रदेश के संस्थान और यह संबंधित जिले। भारतीय कालीन औद्योगिक संस्थान भदोही, उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड लखनऊ, उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण कानपुर और Indian Institute of Sugar Cane Research Varanasi. देखिए, Indian Institute of Sugar Cane Research Varanasi में नहीं है, ठीक है, बल्कि कहाँ पर है? लखनऊ में है, तो डी वाला गलत है यहाँ पर, ठीक है। Indian Institute of Sugar Cane Research कहाँ पर है? लखनऊ में, न कि वाराणसी में। ग्यारहवां प्रश्न है, अमीर खुसरो ने को का, ठीक है, मतलब स्टेटमेंट इससे मिलता जुलता होगा। तो अमीर खुसरो ने नौ सुल्तानों का शासन देखा। अमीर खुसरो को खड़ी बोली के आविष्कारक के रूप में जाना जाता है। अमीर खुसरो का जन्म उत्तर प्रदेश के एटा में हुआ था। इस तरह से कुछ उपरोक्त सभी कथन अमीर खुसरो के संबंध में सही है। असत्य कथन की पहचान अपने को करनी है। तो अमीर खुसरो का जन्म उत्तर प्रदेश के एटा में हुआ था, पटियाली में, ठीक है, करेक्ट है। अमीर खुसरो खड़ी बोली के आविष्कारक का श्रेय इनको दिया जाता है, ये भी सही है। इन्होंने सात सुल्तानों का शासन देखा था, ठीक है, तो ए अपना आंसर हो जाएगा। सारे सही नहीं है तो डी हट जाएगा। तो असत्य कथन मिला अपने को पहला। तो नौ नहीं बल्कि सात सुल्तानों का शासन देखा। अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ पैंतीस में उत्तर प्रदेश के एटा में पटियाला नामक कस्बा में हुआ था, ठीक है। पटियाली लिखा रहता है कहीं, पटियाली है, पटियाली। और वह पहले पहले मुस्लिम कवि थे और उन्हें खड़ी बोली के आविष्कार का श्रेय जो है दिया जाता है। सात सुल्तानों का शासन उन्होंने देखा। कौन कौन से हैं वो सात सुल्तान? बलबन, मोहम्मद कैकबाद, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक शाह खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक। इब्ने बतूता डैश का रहने वाला था। डैश में क्या आएगा? मोरक्को का रहने वाला था। तो इब्ने बतूता मोरक्को का रहने वाला था। वह एक अरब यात्री था, विद्वान था, लेखक था और उत्तरी अफ्रीका के मोरक्को का रहने वाला था और मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। तीन तीन स्टेटमेंट है, यह है ग्रंथ या पुस्तकें, इनका लेखक मिलान कर दीजिए जरा। पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है ये? चंद्रबरदाई की रचना है। वीर विनोद किसकी है? श्यामल दास की है। और बांतारी फुलारी विजयदान देथा की है। तो ए का टू और बी का है थ्री, ए का टू, बी का है थ्री और सी का है वन। तो यह है ग्रंथ, यह है पुस्तकें। पृथ्वीराज रासो की चंद्रबरदाई, वीर विनोद है श्यामल दास की रचना और बांतारी फुलवारी है विजयदान देथा की। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कर्नाटक में वीर शैव आंदोलन का संस्थापक कौन था? ये प्रश्न अभी सी डी एस फर्स्ट में पूछा था 2022 वाले में, और इसका उत्तर है बासवन्ना। तो कर्नाटक में अगर वीर शैव आंदोलन की बात करें तो वीर शैव या लिंगायत संगठन कल्याण के चालुक्य राजा विजला राय के मंत्री वासवन्ना द्वारा विकसित किया गया था और वासवन्ना ने इस आंदोलन को आगे बढ़ाने में अपनी राजनीतिक शक्ति और पद का इस्तेमाल किया, जो धार्मिक रूप से एक सामाजिक सुधार था। और इस विद्यालय के सिद्धांतों में विशिष्टाद्वैतवाद ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वीर शैववाद का अर्थ है दिग्गजों का शैववाद या वीर शैववाद। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। सत्य शोधक समाज डैश का को डैश में डैश द्वारा स्थापित एक सामाजिक सुधार समाज था। तो तीन फिलिंग द ब्लैंक से भर दीजिए इनको। सत्य शोधक समाज अठारह सौ तिहत्तर, ठीक है, को पुणे में भीमराव अंबेडकर द्वारा स्थापित सामाजिक सुधार समाज था। क्या सही है इसमें? सत्य शोधक समाज स्थापित किया था ज्योतिबा फूले ने, तो या तो आंसर बी है या फिर ए है, या तो बी है या सी है। ए और डी को हटा दीजिए। तो सत्य शोधक समाज, ठीक है, यहाँ आएगा सत्य शोधक समाज अठारह सौ तिहत्तर को पुणे में, ठीक है, पुणे में ज्योतिबा राव फूले द्वारा स्थापित एक सामाजिक सुधार समाज था, तो बी वाला करेक्ट हो जाएगा। तो सत्य शोधक समाज 24 सितंबर अठारह सौ तिहत्तर को पुणे में, पुणे महाराष्ट्र के पुणे में ज्योतिबा राव फूले द्वारा स्थापित एक सामाजिक सुधार समाज था और इसने महाराष्ट्र में विशेष रूप से महिलाओं, शूद्रों और दलितों पर ध्यान केंद्रित करते हुए वंचित समूहों के लिए शिक्षा के मिशन और सामाजिक अधिकारों और राजनीतिक पहुंच में जो है वृद्धि की। और ज्योतिराव, ठीक है, ज्योतिराव की पत्नी सावित्रीबाई जो है समाज के महिला वर्ग की मुखिया थी। तो 1930 के दशक के दौरान समाज जो है भंग हो गया ये, क्योंकि इसके जो सहयोगी नेता थे वो महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी में शामिल होने के लिए चले गए इसलिए।
नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, भारत में महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह निम्नलिखित में से कौन था? प्रश्न इंपॉर्टेंट है और कॉम्पिटेटिव एग्जाम का फेवरेट है। कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन या अहमदाबाद मिल स्ट्राइक? तो भारत में गांधी जी का पहला सत्याग्रह था 1917 का चंपारण सत्याग्रह, डी है इसका आंसर। तो गांधी जी का पहला सत्याग्रह चंपारण सत्याग्रह था 1917 का, जिसे प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में भी जाना जाता है। गांधी जी की पहली भूख हड़ताल अहमदाबाद मिल स्ट्राइक थी 1918 की, यही प्रश्न पूछा जाता है। और गांधी जी का पहला असहयोग आंदोलन खेड़ा सत्याग्रह 1918 का। और गांधी जी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, वो था 1924 का बेलगांव अधिवेशन। देखिए, गांधी जी को हमारे राष्ट्रपिता के रूप में जाना जाता है, सभी को पता होगा। 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे वो, और इसे प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में जाना जाता है। ठीक है, 9 जनवरी को। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ जाइए। मुगल सम्राट जहांगीर के शासनकाल के दौरान किस सिख गुरु की शहादत हुई थी? किसकी हुई थी? तेग बहादुर, नानक, अर्जुन देव या गुरु गोबिंद सिंह? ये नौवे हो गए, ये पहले हो गए, ये पांचवे हो गए और ये हो गए दसवें। दस सिख गुरु हुए, दस के नाम आपको याद होने चाहिए दसों के। ठीक है, नौवे, पहले, दसवें और पांचवें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा हमेशा। और इनसे जुड़ी चीज़ें बहुत पूछी जाती हैं एग्जाम में। फिलहाल इसका उत्तर है सी, अर्जुन देव। तो मुगल सम्राट जहांगीर के शासनकाल में गुरु अर्जुन देव की शहादत हुई थी। 16 जून 1606 को सम्राट जहांगीर के नेतृत्व वाली मुगल सरकार द्वारा पाँच दिनों तक प्रताड़ित किए जाने के बाद गुरु अर्जुन देव की मृत्यु हो गई। ठीक है, उनकी शहादत को गुरु अर्जुन देव के शहीदी दिवस के रूप में याद किया जाता है। गुरु अर्जुन देव दस सिख गुरुओं में पांचवें थे। ठीक है, और वह सिख धर्म के पहले शहीद थे। उन्होंने आदि ग्रंथ नामक सिख ग्रंथ के पहले आधिकारिक संस्करण को जो है संकलित किया था और बाद में गुरु ग्रंथ साहिब में विस्तारित हुआ वो। इनका जन्म हुआ था पंद्रह में तरनतारन जिले के गोइंदवाल में और लाहौर में शहीद हुए थे ये। जहांगीर जो है चौथे मुगल सम्राट थे और उन्होंने 1605 से 1627 तक शासन किया। ठीक है, इसके अलावा ऑप्शन में तेग बहादुर है, तो तेग बहादुर की बात करें तो सिखों के नवे गुरु थे वो। ठीक है, छठे सिख गुरु हरगोबिंद के सबसे छोटे पुत्र थे। 1675 में औरंगजेब के शासनकाल के दौरान उन्हें मार डाला गया था। गुरु नानक देव की बात करें तो गुरु नानक जो है सिखों, सिख धर्म के संस्थापक थे, सिखों के पहले गुरु थे वो। उनका जन्म हुआ था पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को। ठीक है, और उनकी मृत्यु हुई थी बाईस दिसंबर पंद्रह सौ उनतालीस को। गुरु गोबिंद सिंह की बात करें तो गुरु गोबिंद सिंह सिखों के दसवें यानी अंतिम गुरु थे। उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिए गुरु गोबिंद सिंह ने की थी, यानी सिखों के जो दसवें गुरु थे उन्होंने की थी।
क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। औपनिवेशिक काल के दौरान प्रवेश, मंदिर प्रवेश आंदोलनों ने किसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? सभी के लिए बिना जातीय भेदभाव मंदिरों में प्रवेश हेतु खोलना, ठीक है, सभी के लिए बिना जातीय भेदभाव मंदिरों को प्रवेश के लिए खोलना भी है इसका आंसर। तो औपनिवेशिक काल के दौरान मंदिर प्रवेश आंदोलनों ने बिना जातीय भेदभाव के सभी लोगों के लिए मंदिर के दरवाजे खोलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसको पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है पीडीएफ से। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? बीरबल का वास्तविक नाम था महेश दास। तो बीरबल का असली नाम जो है महेश दास था, ठीक है। बीरबल यानी महेश दास एक कुशल कवि थे और अपनी करिश्माई बुद्धि और हास्य के लिए जाने जाते थे वो। बीरबल एक भरोसेमंद सलाहकार थे और सम्राट ने उन्हें बीरबल की उपाधि से सम्मानित किया था। बीरबल का मुगल सम्राट अकबर के साथ घनिष्ठ संबंध था और उनके, वह उनके सबसे महत्वपूर्ण दरबारियों में से एक थे और अकबर के जो है नौ रत्न जो थे ना उसमें शामिल थे वो। अकबर और बीरबल की कहानियाँ भारत में जो है बेहद लोकप्रिय हैं, सुनी होंगी आपने। बीसवां प्रश्न अंतिम प्रश्न है। चौसा की लड़ाई के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? इस लड़ाई के बाद फरीद खान ने शेरशाह की उपाधि धारण की। यह सोलह सौ उनचास में हुआ और यह युद्ध, इस युद्ध में हुमायूं की हार हुई और इस युद्ध में हुमायूं ईरान भाग गया। देखिए चौसा की लड़ाई कह लो, युद्ध कह लो, ठीक है, इस युद्ध में फरीद खान जीता था, उसने शेरशाह की उपाधि धारण की थी, सही है। हुमायूं की हार गई हुई इसमें, हुमायूं भाग गया ईरान। इंपॉर्टेंट है कि कब हुआ ये युद्ध, ठीक है, पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था, ना कि उनचास में, उनसठ कुछ भी लिखा सकता है। तो गलत ढूंढना, ये करेक्ट है, ये गलत है दूसरा वाला। तो चौसा की लड़ाई पंद्रह जून पंद्रह सौ उनतालीस को हुई थी, ना कि उनचास में। चौसा की लड़ाई के बारे में देखें तो यह युद्ध जो है हुमायूं और फरीद खां यानी शेरशाह सूरी के बीच छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस को लड़ा गया और चौसा जो है बिहार के बक्सर में स्थित है। और इस युद्ध में हुमायूं की हार हुई, ठीक है, फरीद खान की जीत हुई, उसने शेरशाह की उपाधि धारण की। और इस युद्ध के बाद हुमायूं जो है ईरान भाग गया, जहां उसने अपने जीवन के बारह साल निर्वासन में बिताए। इस लड़ाई के बाद या इस युद्ध के बाद फरीद खान ने सम्राट के रूप में शेरशाह की उपाधि जो है स्वीकार की, ठीक है, फरीद अल दीन शुरशाह।
तो ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इन सभी जो प्रैक्टिस टेस्ट है इनका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके, ठीक है। U P P C S four double nine में है और U P P S C R O R O three double nine में। इसके साथ आपको फुल टेस्ट सीरीज़ भी मिलेगी और टाइमर क्विज भी मिलेगा, ठीक है। धन्यवाद।